हेलो किड्स गुड मॉर्निंग जय श्री स्वामीनारायण। आज हम कौन सा सब्जेक्ट लेने वाले हैं? इंग्लिश इंग्लिश में book number one open your text book उसमें पेज नंबर सेवेंटी एट कौन सा पेज नंबर सेवेंटी एट आज हम क्या सीखने वाले हैं? Write the correct letter write the correct first letter A to Z हमारा फिनिश हो गया है और सबके पिक्चर भी आपको पता है। तो ये किसकी पिक्चर है? Which picture is this elephant elephant का स्पेलिंग कहाँ से स्टार्ट होता है? ई से। तो यहाँ पे क्या लिखा है? ई वैसे ही which picture is this W for wolf आप लोगों ने बुक्स में देखा है ना? डब्ल्यू फॉर वुल्फ तो यहाँ पे आपको क्या लिखना है? डब्ल्यू क्या लिखना है? डब्ल्यू डब्ल्यू फॉर वुल्फ वैसे ही नेक्स्ट पिक्चर देखो। के फॉर काइट क्या? के फॉर काइट तो आपको यहाँ पे क्या लिखना है? के नेक्स्ट पिक्चर देखो R for rabbit R for rabbit text book में आपने देखा है ना? आर फॉर रैबिट तो यहाँ पे क्या लिखना है? आर फ़र्स्ट लेटर लिखना है रेड टू ब्लू लाइन में। नेक्स्ट पिक्चर देखो which picture is this cat C for cat तो यहाँ पे क्या लिखना है? सी आपको आपकी टेक्स्ट बुक में लिखना है मेरे साथ। नेक्स्ट पिक्चर देखो वाई फॉर याक किसकी पिक्चर है? याक की। तो वाई फॉर याक आपको यहाँ पे वाई लिखना है। नेक्स्ट पिक्चर देखो बी फॉर बॉल तो यहाँ पे क्या लिखना है? B red to blue line में आपको पता है बी कैसे लिखते हैं। Capital letter red to blue line में लिखते हैं। नेक्स्ट पिक्चर देखो, किसकी पिक्चर है? Which picture is this F for fish F for fish तो आपको क्या लिखना है? एफ़ लिखना है। नेक्स्ट देखो next picture which picture is this H for hat तो यहाँ पे क्या लिखना है? एच नेक्स्ट पिक्चर देखो which picture is this M for man क्या है? एम फॉर मैन तो आपको क्या लिखा है? एम नेक्स्ट पिक्चर देखो पी फॉर पेर ये क्या है? एक फ्रूट है। पी फॉर पेर तो यहाँ पे क्या लिखना है? पी नेक्स्ट पिक्चर देखो last picture T for tree T for tree तो यहाँ पे क्या लिखना है? टी आपका फिनिश हो गया मेरे साथ, आपको मेरे साथ साथ ही करना है। नेक्स्ट पेज देखो, इसमें क्या करना है? Match the letter to the correct picture यहाँ पे आपको लेटर दी गई है, उसके अपोजिट साइज़ पिक्चर दिए गए हैं तो आपको मैच करना है। देखो, यहाँ पे क्या लिखा है लेटर में? टी लिखा है। टी फॉर क्या होता है? टाइगर भी होता है और ट्री भी होता है। तो यहाँ पे देखना है अपोजिट साइड ट्री कहाँ है? तो ट्री को टी के साथ मैच किया है ना, वैसे ही हमको करना है। लेटर देखना है और अपोजिट साइड हमको पिक्चर देखना है।
और उसको मैच करना है। देखो ये क्या लिखा है लेटर में? जेड क्या लिखा है? जेड तो यहाँ पे जेड फॉर जेब्रा है, देखो। Z for jeep Z for zebra तो आपको पिक्चर देखनी है तो ये रहा जेड फॉर जेब्रा तो आपको मैच करना है। आपको आपकी टेक्स्ट बुक में करना है, आप आपको मेरे साथ ही करना है आपकी टेक्स्ट बुक में। जेड फॉर जेब्रा फिर नेक्स्ट लेटर देखो एच एच फॉर हॉर्स भी होता है एच फॉर हैट भी होता है। तो यहाँ पे दिख, देखना है हमको अपोजिट साइड के क्या है, कौन सी पिक्चर है। तो एच फॉर हॉर्स ये हॉर्स है ना तो उसको ऐसे मैच करना है। नेक्स्ट लेटर देखो एफ़ एफ फॉर फ़िश भी होता है फ़ैन भी होता है। तो यहाँ पे अपोजिट साइड हमको पिक्चर देखना है, किसकी पिक्चर है? तो एफ़ फॉर फ़िश है, यस तो आपको एफ़ फॉर फ़िश के साथ ऐसे मैच करना है। नेक्स्ट लेटर देखो N for nest N for nose तो यहाँ पे अपोजिट साइड हमको पिक्चर देखना है। एन फॉर नेस्ट है, ये रहा तो एन फॉर नेस्ट के साथ आपको मैच करना है। वैसे ही लास्ट देखो letter J for joker J for jug तो यहाँ पे किसकी पिक्चर है? देखो तो जे फॉर जॉकर की पिक्चर है तो आपको ऐसे जे फॉर जॉकर मैच करना है। आपको मेरे साथ ही करना था, आप सबने किया ना। ये आपका क्या था? क्लास वर्क था। और ये पेज आपका होमवर्क है। Bye bye kid.